कॉपी और पैनल लेकर रेडी रहे हैं आज भी क्योंकि बहुत सारे कोश्चेंस आज हम सॉल करने वाले हैं तो सभी लोग अपनी कॉपी और पैनल लेकर पैठेंगे ठीक है चलिए सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास सो हेला अब्रेवन गुडी इवनिंग पहले तो सभी को एक बार फिर से आप सबका स्वागत है और जो हमारा फर्स्ट चेप्टर चल रहा है जिसका नाम है संख्या पद्धिती या इंग्लिश में जिसको बोला जाता है नंबर सिस्कम यह चेप्टर हमारा चल रहा है ठीक है इसमें हमने operations on fractions यानि भिन्नों पर संक्रिय हैं मोहित देखो मैं इसलिए कहता हूँ कि आप 15 मिनट पहले class जोइंट कर लिए अगर अगर कोई डाउट है मैं 15 मिनट बाद बाद में जब class होने वाली होती है तब भी मापको टाइम देता हम और जब class शुरू होने वाली होती है उससे भी पहले में 15 मिनट पहले आ जाता हम तो आप तभी भी पूछ सकते हैं तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था वह चल रहा था बहिन्नों पर संक्रिय है यानि operations और बाद कैसे हम जोडते हैं कैसे घटाते हैं कैसे गुणा करते हैं कैसे बाद करते हैं ठीक है तो पिछली class में हमने सीख लिया था कि बिद्नों को कैसे जोडते हैं तो मैं आप सब एक टैस्ट लेना चाहता हूं छोटा सा आपके लिए question है उस question में आपको घिन्नों को सबसे पहले आप इस question को करेंगे और answer आपको करना है पोल में चले ठीक है तो यस अपनी कॉपी में सभी लोग इस question को सौल करेंगे आपके लिए करेंगे लोग इस question का अंसर मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चों ने होंवर्क किया है कितने बच्चों प्रैक्टिस की है कितने बच्चों समझ आप जा यस करिए सबी लोग इस question मैं किसी की प्रपी चेक कर सकता हूं कैमरा उन कराके इसलिए solve करना सभी को पॉल आपकी screen पर आ चुका है सभी लोग ओके तो पॉल में जाएए चार option है आपके पास और जो भी आपका सही answer है उसको आपको vote कर देए करेदा मेअ जापके तते पाति लोग जापके गया है है एंद,'... झाल झाल आपके पास पूरा एक मिनट है अब एक मिनट के अंदर अंदर सभी बच्छे इस question का answer करें जिन बच्चों ने अभी अभी class join की है उनको में बता दू इस question है आपकी screen पर इस question का answer आपको करना है पोल में जाता है तो करिए सभी लोग इस question का answer यहाँ पर आपको दो भिन्मों को जोड़ना है नो बटे चोधा और पांच बटे एक किस को फिछ मैं थोड़ा हिंट देता हूं मैंने क्या बता है था पिछली class में सबसे पहले आपको क्या निकालना होता है है LCM सबसे पहले आप LCM निकालो 14 और 21 का LCM निकालने के बाद आपको क्या करना होता है हर से LCM में भाद करो और जो answer है इसकी अंश्य में गुना करो ते तीन स्टेप मैंने बताये थे करिए सभी लोग इस question का answer कि मैं आपके पास करें आपके पास करें आपके पास पर चलो में एक मिनट और दे दे ताग करिए आप आपार आम से करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब लास्क टैन सेटेंड लेकिन तीन चार लोग गलत भी था तो जिनका गलत था वो ध्यान दे और जिनका सही था वो भी ध्यान दे आप तो क्या करना था 9 बटे 14 में 5 बटे 21 को जोड़ना था ठीक है 9 बटे 14 में आपको जोड़ना था 5 बटे 21 तो मैंने पहला step क्या बताया था पहले मैं लिख लेता हूं इसमें अंश क्या है 5 बटे 21 में 5 अंश है और 21 क्या है ठीक है 9 बटे 14 में 9 अंश है और 14 क्या है ठीक है तो जो आपको पहला step यानि step 1 जो आपको बताया गया था वह यह बताया गया था कि हर का सब्सक्राइब निकालो जिन बच्चों को गलत था या जिन्होंने आंसर नहीं किया है वो दिहान दे मैं आपको बता रहां कि कैसे जोड़ा जाता है भीनों को हर क्या है यहाँ पर 14 और 21 है ना हर मैंने लिखा हुआ है साफ साथ हर क्या है यहाँ पर 14 हर है और 21 हर है तो 14 और 21 का LCM निकालना होता है यानि हर का LCM निकालने के लिए मैंने आपको बताया था सबसे पहले हम दो से भाग करते हैं तो दो से जब आप 14 को भाग करोगे तो साथ आएगा और 21 तो दो से भाग हो गई नहीं तो 21 को आप ऐसे का ऐसे नहीं कि तीन से एकिस को बाग कर सकते हैं येस तो तीन से साथ को बाग करने सकते हैं तो साथ ऐसे कैसे ही रख लेकिन एकिस को बाग कर सकते हैं तो तीन सकते एकिस इसके बाद ये दोनों साथ किस से बाग होंगे सिर्फ साथ से तो साथ एकम साथ साथ एकम साथ तो LCM में रख सबको समझ आ गया 42 जिसको नहीं समझ में आ गया तक यह स्काइप करो टो एक है तो मैंने यहां पर लिख दिया बैद सब्सक्राइब कर रहा हूं इस हिस्ते को रभ कर रहा हूं फ़िस्ट एक बन हमारा यहां पर खतर हुआ step two मैंने क्या पताया था अगर आप लोग ने पिछली क्लास में note किया हो अपनी copy में तो मैंने कहा था step two में कि अगर note नहीं किया है तो आज कर लेना हर से LCM को भाग करो हर से LCM को भाग करो तो देखो यहां पर LCM क्या है यह है और हर क्या है यहांपर 14 तो 14 से 42 को भाग करो तो जब आप 14 से 42 को भाग करोगे तो क्वा एका हर 14 है HCM 42 तो 14 से आपने 42 को भाग किया तो क्या आया? तीन आया तो तीन हमने यहांपर लिख दिए ठीक है और step 3 हमारा क्या कहता है कि भाग करने के बाद जो उत्तर आए उसकी अंश में गुणा कर दो उसकी अंश में क्या कर दो गुणा कर दो टो अब इसकी हमें क्या करना है जो उत्तर आया है उत्तर मेरा क्या आए था बाद कर के 30 तो इसतीन की गुणा कर दो किसमें अंश में वर अंश क्या है नो तो तीन गुणा नौ उसके बाद बीच में प्लस है तो प्लस आ गया फिर हमें वही काम करना है हर से यानि स्टेफ तू हर से ल्जियम को बाग करो हर क्या है 21 1 से 42 सो भाग करो वहीं कि तो दो आया और जो भी उत्तर आये उसकी अंसिमें गुना करतो इस अंश में तो हमारा आंसर क्या आया 37 व्याव 15 बताएश सभी को समझ आया यह मारा अंसर सबी को समझ आया कैसे हम जोड़ते हैं जिन बच्छों पिछली क्लास नहीं किती उनको समझ आ गया है जिना प clairement को पूछ लो अगर किसी बच्चे को समझ नहीं आया तो पूछ लो फिर मैं खूल में कुश्चन करते हैं और आगे ठीक है तो इसका अंसर हमारा क्या आया 37 बटे 42 ठीक है यस इसका अंसर है 37 बटे 42 बटाओ यहां तक सबको clear है ठीक है अगर सबको समझे में आ गया है तो अब आप मुझे यह बताओ मैंने आपको सिखाया था एक चीज और सिखाई थी जो मोहित आपका question का मैंने आपको एक चीज सिखाई थी कि मिश्र भिन को कैसे हम विश्रम भिन में बदलते हैं अगर मैं आपसे कहूं चार सही एक बटे दो को बदलना है विश्रम भिन में अगर शर्वत आता है पहले यह बताओ यह सबको आता है ना आता है सर्व ओके बागी लोग बताइए देखो एक बच्चा बोल रहा है उससे नहीं मुझे सबका सुनना है सबको आता है तो यह स्टाइब कर दो जिनको नहीं आता वो सुन लो एक वार और क्योंकि इसकी मुझे ज़रत पड़ेगी इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ चार क्या है यहां पर पूर्ण संख्या एक क्या है और दो क्या है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है हर की गुणा पूर्ण संख्या में करने के बाद उसमें पंश को जोड़ दो और बटे यह फॉर्मूला इसको सभी लोग नोट डाउन कर लो किसको इसको इस फॉर्मूले करको नौ पहले यह बताओ, यह सब को समझ आगे हैं ना, मेरा एक question है, कि आपको 4 सही 1 बटे 2 में, आपको 4 सही 1 बटे 2 में क्या जोड़ना है, 5 बटे 2 जोड़ना है, तो सभी बच्चे मुझे इसको solve परके दिखाओ, सबसे पहले अब इस mission को बदलोगे विशम बिन में उसके बाद ज ठीक है, 4 सही 1 बटे 2 में, 1 सही 5 बटे 2 जोड़ना है, question बड़ा change है, सभी लोग देख लो, 4 सही 1 बटे 2 में, 1 सही 5 बटे 2 जोड़ना है, सभी लोग जोड़ना है, और मैं किसी के लिए copy चेक कर सबता हूं, सभी को करना है, सभी लोग, इस मनीश का अंसर आ गया, वागे लोग आंसर दीजिए, फिर मैं copy चेक पर हूंगा किसी एक बच्चे की, आपने आंसर 16 बटे 2 को भी आप आगे solve कर सकते हो, आपने आंसर 16 बटे 2 का मतलब क्या है, कि 16 को 2 से बाग करना है, जब आप 16 को 2 से बाग करोगे, तो क्या आएगा? उसको थोड़ा और solve करो, अगर वो solve हो रहा है, तो 16 को आप जब 2 से बाग करोगे, तो 8 आएगा, तो आपका आँसर 8 आएगा, ठीक है? 16 बटे 2 भी सही है आंसर, कोई problem नहीं है, लेकिन आप हमेशा भिन को simplify करके, यानि सरल करके लिखोगे, सभी बच्चों को भिन को सरल करना आता होगा, अगर नहीं आता है, तो वो भी मैं आगे बता दूँगा, ठीक है? यस, कर यह सभी लोगे किया सबने? ठीक है, चलिए, तो कौन दिखाएगा अपनी copy hand raise लोगे, कौन अपनी copy दिखाना चाहता है, hand raise करिए ठीक है, किरान आप दिखाएगे अपनी copy किरान आपकी copy दिखाएगे हाँ जी, मोहित, आप दिखाएगे अपनी copy मोहित आप इसी ताइप के questions को बोल रहे थे, कि workbook में ऐसे question है बटाइए क्या answer आपका? very good, मोहित very good, yes very good very good किरान उसको solve करो, 16 बटे 2 को हम 8 भी लिख सकते हैं, यानि कि 16 को 2 से बाठ परके, ठीक है? अब मनीश आप दिखाएगे अपनी copy okay, very good, prince army का fan, very good ठीक है, चलिए, तो इस question को solve कर लेते हैं, जिन बच्चों से नहीं हुआ है, वो ध्यान दे मैं आपको अभी अभी बताया, कैसे बदलते हैं, इन mission, भिलकॉम, mission minimum में, ठीक है तो मैंने बताया, कि इसकी गुणा होती है, और उपर जाके जुड़ जाता है, मैंने जो formula लिभाता पड़ा सा, उसको हम direct ऐसे समझ सकते हैं, कि नीचे गुणा होगी, ऊपर जाके जुड़ जाएगा, तो दो की गुणा चार महीं तो आठ पर आठ में एक जोड़ा तो नौ, तो नौ बटे दो हुए होगी, हैलो सर, आवाज नहीं आ रही, किसी को नहीं आ रही है, मेरी आवाज, कहले बताये सभी कि यहारी आवाज समय को, यह सर, सही गार गया, ठीक है, ओके, तो मैंने आपको बताया था, कि आपको यहाँ पर इसको गुणा करोगे, और उपर जोड़ दोगे तो नौ बटे दो हुआ, इसी तरीके से दो की एक में गुणा करोगे तो, दो, और दो में फिर पांच को जो तो LCM मेरा क्या आपको आया, तो 2 मैंने आपको LCM लिख दिया, उसके बाद मैंने बताया था, कि हर से LCM को बाग करो, तो हर क्या है यहाँ पर 2, 2 से 2 को बाग करोगे तो एक आएगा, और जो भी भाग करके आँसर आएगा, उसकी अंश में गुणा कर दो, तो एक की नौ मे ठीक है, और जब आप 16 को 2 से भाग करोगे, तो क्या आँसर आएगा, क्लियर हो सभी को, सर्दोबार संजय मेरी वाज नियार ती वस सही डाड़ा आगी सर, ठीक है, देखो, सबसे पहले हमने यह जो भिम हैं, हमारी मिश्र भिन इनको बदलाए, इनको कैसे बदलते हैं, मैं मैं आपको बताया हुआ है पिछली क्लास में, बदलने का तरीका क्या है कि नीचे वाले, नीचे हम गुणा करते हैं, यानि हर की गुणा होती है फून संख्या में, जो अभी मैंने फॉर्मॉला लिखवाया है, तो 2 की गुणा चार में करोगे, तो 8 आएगा, और उसमें उ जो ही चीज जो अभी तक हम करते हैं, 2 और 2 का LCM, यानि हर का क्या लेते हैं, LCM, तो 2 और 2 का LCM क्या आया, 2, ठीक है, कैसे 2 एकम दो, 2 एकम दो, LCM आया सिर्फ 2, तो मैंने LCM यहाँ पर 2 लिख लिया, फिर मैंने बताया था, कि पहले हम हर से LCM को भाग करते हैं, तो हर क्या यहाँ पर 2, 2 से 2 को भाग किया, तो क्या आया, 1, और जो आंसर आता है, उसकी अंश में गुना कर देते हैं, तो अंश क्या है, मेरा 9, तो 1 की 9 में गुना कर देगी, ठीक है, इसी तरीके से हर से LCM को भाग किया, तो 1 आया, और 1 की गुना 7 में की, तो क्या आया, 7 आया, और एक लुणा नौ में की तो नौ आया और नौ साथ सोला बटे दो और जब हमने सोला को दो से बाग किया तो आठान को आए देखो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हम बहुत सारे कॉश्चिंस करने वाले हैं कभी तो समझ में आएगा आपको ध्यान रखना है ठीक है मैंने आपको जो स्टैप लिक्वाए थे यह תीन स्टैप पहला यह दूसरा यह और तीसरा यह अगर यह स्टैप आपको समझ में आ रहे है तो वे प्हुष्टेंट आपको समझ में आ जाये हो यह आपको अपनी कॉपी में नौ रटीम करने हैं साम here ठीक है, येस, तो question भी तरफ चलते हैं फिर, ठीक है, तो ये तो हमारा वही question था, जो हमने अभी किया था, अब एक example और है, दो बटे 5 और एक बटे 3 को हमने कैसे जोड़ा था, 5 और 3 का LCM 15, ठीक है, फिर हमने 5 से 15 को बात किया, तो 3 की गुणा 2 में करी, तो कितना आया, 6 आय किसे 3 से 15 को बात किया, तो 5 आया, और 5 की गुणा 1 में करी, तो 5 आया, 6 और 5, 11, 11 बटे 15, तो एक question है, पोल में आप सभी को करना है, ठीक है, तो question है ये, 13 बटे 2 में, आपको जोड़ना है, 4 सही एक बटे 2, ठीक है, तो सभी बच्चे इस question को करिए, और उस चीज का ध्यान रखना कि बिन को simplify जरूर कर ले, जैसे मैंने 16 बटे 2 को simplify करके 8 बताया था, यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होगा, यहाँ पर भी simplify होगी ये बिन, तो सभी बच्चे इसको solve करें, पोल आपकी स्क्रीट पर आप चुका, तब तक मैं बच्चो के नाम मिल देता हूँ, जिन्होंने पिछ्छी क्लास में पोल में answer किये थे, उनके नाम है आरती, साक्षी, प्रिंस आर्मी का पैन, मोहित कश्यव, कुंदिग पवार, हर्ष, सेंथ, सुमित, मनीश, हिमेश, मोहित, सुमित कुमार नाम से हैं, रॉनि ये वो बच्चे हैं, जिन्होंने पिछली क्लास में पोल में answer किया था, इस question में एक बच्चे का answer आ चुका है, एक बच्चे का answer सही है, अच्छे, दो लोगों का answer आ चुका है, एक का सही है, एक का गलत है, चलिकर ये जमी लोग, आपके पास पूरा एक मिनट, सभी को solve करन है, आसाँ हम सब ऊशिये है, एक बच्चे करिए सिकाई चूइए, एक करीश को कर एंजय कर आए लो एंज पर्श। और वारेगर थे छेदग बटन्स बीज्ट ऺजए करिसंवें आपके पास 30 सेकंड हो रहे हैं दो लोग बच्टे हैं इन लोगों का आंसरा ना बाकी है 30 सेकंड हैं आपके पास कोई भी तुखका नहीं मारेगा तुख से अपनी कॉपी में सॉल्व करिए जो आंसरा है तब आपको टिक करना है चलिए आपके पांच सेकंड पाइव पॉर थी टू वाद ओके अच्छा कासर चल रहा था सभी लोग सही आंसर कर रहे थे लेकिन बाद में जो 3-4 बच्चों ना आंसर किया है सबने गलब आप हैं ना जो 3 लोग बच गया थे उन्होंने सबने गलब आंसर किया है तो अभी तक जो चल रहा था वो 90 परसेंट का चल रहा था कि 90 परसेंट लोग आंसर सही था लेकिन तीन लोगों के गलत आंसर फिरते ही वो आगया है हमारा 60 परसेंट पर येस तो मैं इसलिए कहता हूं कि आपको ध्यान से सॉल्व करना होता है चले कोई बात में एक बाब और समझ लो तेहरा बटे-दो को जोड़ना है देखो बच्चों मैंने आर आपको 3 स्टैप लिखवाए हैं वो 3 स्टैप आपको हिंडी में लिखवाए हैं आपको पढ़ने हैं और एपलाई करने तार सही एक बटे-दो को जोड़ना है और मैंने ये भी बता दिया कि इसको बदलते कैसे हैं, जब मैं ये सब चीज सिखा रहा था तब भी मैंने बताया था, और आज की क्लास में भी मैंने एक question लेकर ये बताया था, इसलिए क्यूंकि जिससे आपको कोई confusion ना हो, है ना, तो तेरा बटे दू तो ऐसा का ऐसे ही रहेगा, प्लस ऐसे का ऐसे ही रहेगा, अब ये चार सही एक बटे दो को मुझे बदलना है, तो कैसे बदलूँगा मैं, मैंने आपको बताया था, कि नीचे जो संख्याय उसकी गुणा होती है, side में, यानि दो की गुणाओं की चार मे और उसमें, एक जो है, वो जोड जाता है, यानि अंश को जोड दिया जाता है, जो नीचे जो संख्याय है, उनकी आपस में गुणा करके, उपर वाली संख्याय को जोड दिया जाता है, इतनी सी बात मैंने आपको बताई, दो की गुणाओं चार में करोगे तो आठ, और आ तो कैसे जोड़ोगे, दो और दो का, पहले स्टेप क्या है LCM, पहले स्टेप क्या है LCM, चलो मैं दुबारा से एक एक चीज लिखकर फिर से बतारू, ये अंश है, ये फ़र है, ये अंश है, और ये फ़र है, पहले स्टेप है, दुबारा से सीख लो, ठीक है, एक एक तो हर क्या है मेरे यहां पर मैंने लिखा हुआ है साफ साथ दो हर है और यहां पर भी दो हर है तो दो का यहां पर तो कुछ आएगा है यहां यहां पर तो कुछ आएगा ही नहीं आगए यहां पर दो उसके बाद मैंने आपको स्टेप टू बताया था कि हर से लसीम को भाग करो यह मेरा लसीम है ठीक है स्टेप टू मैंने क्या बताया था हर से लसीम को भाग करो हर से लसीम को भाग करो हर क्या है दो दो से लसीम क्या है दो दो से दो को भाग करो तो एक आएगा उसके बाद मैंने बताया था स्टेप थरी जो भी उत्तर आए उसकी जो भी उत्तर आये उसकी अंश में क्या कर दो क्या कर दो गुणा कर दो तो मेरा उत्तर आया था में क्ầ travels है न दो से दो को भाग देने पर एक उत्तार आया उसकी ऑंश में गुणा करऊ तो एक की 13 में गुणा करऊ गवे तो प्लस दोबरा से कि अब इस में का हर ले लो हर से को बाग करो एस दो से इस को भाग करो तो आया एक और जो भी उत्तराय उसकी अंश में गुणा कर दो एक ही गुणा कर वह नौ में तो आएगा नौ तो 13 रभनों कितना हुआ बाइस बटे अब ये बताओ बाइस बटे दो का मतलब क्या है कि बाइस को दो से भाग करना है बाइस को दो से भाग करना है तो जब आप बाइस को दो से भाग करोगे तो क्या आएगा क्या और यही मेरा क्या होगा आंसर होगा यह तीन स्टैप मैंने जो हिंदी में लिखे हैं यह तीनों सबको समझ आ रहे हैं न बताओ पैले यह तीन जो स्टैप लिखे हैं यही आपको फोलो करने हैं तो चैट बाक्स में बताओ सबको समझ आ रहे हैं फिर गलक क्यों कर रहे ह तो इसलिए तीनों स्टेप को यह तीन चरण कह लो इनको अपने दिमाग में बिठा लो और वो दिमाग में बैठेंगे कैसे जब आप ज्यादा से ज्यादा कोश्चन सॉल्व करोगे जब आप होमवर्क करोगे होमवर्क कितने वच्चों ने किया। मुश्किल से दो चार वच्चों ने वोमवर्क किया होगा, होमवर्क नहीं करोगे, Quession Salve नहीं करोगे तो नहीं होगे. आपको होमवर्क करना है तो यहQuaश्चन सब को clear है, इसका एंसर क्या होगा, क्या होगा? वोंबर्क करोगे तो कुश्चन सोल्वंगे नहीं करोगे तो नहीं सोल्वंगे आगे चले खीक है तो इस ताम किया होगा 11 यह सब तो समझ आए गया यह तीन स्टेप जो मैंने बताए हैं यह तीन स्टेप अपनी कॉपी में लिख लो और अगली क्लास में आने से पहले जो आपको मिली है उसमें जो क्वेश्चन दिये हैं उनको सॉल्म करो खुद से यह तीन स्टेप पड़ पड़के मैं गारंटी दे रहा हूं 5-6 यह स्टेप पड़के पांच कॉश्चन खुद से कर लो च्छटा कॉश्चन जब आप करने बैठोगे आपको नहीं जब पड़ेगी यह तीन स्टेप देखने क्या खुद से कर दो और क्लास में भी अगर आपको कोश्चन दिया जा रहा है तो यह स्टेप पड़के उन कोश्चन को सॉल्ट करो तभी तो आएं के समझे ठीक है अगर कोई डाउट रहा है किसी स्टेप में तो पूछ लो ठीक है मैं आपी के लिए लिख रहा हूंगे तीनों स्टेप भर गठाते हैं जैसे जोडते हैं ऐसे घटाते हैं जैसे हम जोड़ रहे थे न जोड़ने में फोलो कर रहे थे पहले लो फिर हर से लसी तो भाग करो पिर जो तरह उसके अंश्मिक गुना कर दो वहीं चीज हमें यहाँपर कर निया है मोहित आपको जो डाउट है 16.1 में जो आ कोश्चन है आपको इसको सॉल्ट करना वन सब्सक्राइब इस बार तीन बटे चार में से दो बटे तीन गटाना तो सभी बच्चे इस को सॉल्ट करना जैसे जोड रहे थे ऐसी गटाना है वस्यां पर गटा कर निशान आ गया है ठीक है तो पहला स्टैप 4 और 3 का लसे निकाल है कि इन बटे चार में से माइनस करना है दो बटे तीन को कि सब्सक्राइब कॉपी में सॉल्ट करेंगे फिर मैं कॉपी चेकर्स करना आपकी सबको सॉल्ट करना है अपनी कॉपी में लॉनिक दुबार सॉल्ट करेंगे ओके मनीश का अंसर आया है लॉन वाइप लोगों के आंसर आ रहा है रॉनिक का अंसर आया है माइनस दू वाइट लॉक्त कि मनीश वैरीकों मैंने आपको भी देख लिए हांची किया सबने आपको पॉपी चेक करूंगा सबकी कोई बात नहीं रॉनिक कोशिन करोंगे तो गलत भी होंगे तो अगर गलत करोंगे तभी सही होंगे जरूरी नहीं आप जो कोशिन करोंगे वो सारे के सारे सही ही गलत होंगे सबके गलत होते हैं जरूरी चीज यह है कि आप कोशिन सॉल्व करोंगे अगर आप कोशिन सॉल् में आप होने लगें लिए तो यह मैट की बहुत अच्छी बात है अगर गलत हो रहे हैं तो कोई बात नहीं होने तो गलत कभी न कभी तो सही होने लगें ठीक है हाँ वेरिगोड रॉनिक चलिए रॉनिक आप ही दिखाई अपनी पॉपी कैसे सॉल्ट किया आप ने अपनी पॉपी दिखा दीजिए एक बार छोड़ा कैमरा कॉपी के पास लेके जाएए यह यस वैरी गुल्ट वैरी गुल्ट एक्सेलनट वैरी गुल्ट ओके इनके बाद मुझे पॉपी दिखाएंगे मोहित बोपी या नाथ नाम से जोस्क्रेंट आपनी पॉपी दिखाएए क्या आप तक यहां पर हमें घटाना था आपने हल किसी गल्पी कर दिया है अपने हिसमें तो यहां पर हमें घटाना है बीच में माइनस का साहिन है तो गटाना आपको तो सर एक बटी बारा आएगा येस ओके सर है नगे जारे बूब आपको बीच में साइन देखना है घटा का साइन अनको बटाना है जोडने का साइन अनको जोडना है ओके येस सर शिश राम नाम से जो है शिशा राम नाम से जो इसके लेंट है वो अपनी कॉपी दिखाईए जल्दी दिखाईए अपनी कॉपी सुमित कुमार नाम से तो स्टुडेंट अपनी कॉपी दिखाईए अच्छा प्रिंस आर्मी का फैन नाम से तो स्टुडेंट अपनी कॉपी दिखाईए तो समझ में नहीं आया समझे में नहीं आया, ओके और खुलदीद पवार नाम से स्टुडेंट अपनी कॉपी दिखाईए चर समझा दो समझा दो, ओके ठीक है अपनो माइक बंद कर लो, किसी का माइक कौन अच्छा, जो दो बच्चे बोल गए समझ नहीं आया, आपने जो मैंने तीन स्टेप लिखवाए हैं, वो आपने नोट कर रखे हैं ये स्टर ठीक है, तो आप ही बताएंगे मुझे, पहला स्टेप क्या है पहला स्टेप मैंने जो लिखवाया था आपनी पॉपी में पढ़ी है, क्या है हरका हरका LCM निका UP हरका LCM निकाओ तो इसमें हर कौन कौन से हैं, आप बताएंगे मुझे ये आप जो कॉशन दे रहे वाएं, आपके पास दो भिन है चार जो आपके पास दो हबंद छेए, एक भिन है वन में घर का LCM निकालो, यानि 4 और 3 का LCM निकालो, देखो, जिन बच्चों को समझ नहीं आ रहा है, वो देख लो, दुबारा, 4 और 3 का LCM, तो आपको LCM निकालना आता है, LCM कैसे निकालते हैं, हम सकते पहले, दो से चाहे करेंगे, क्या ये दोनों संख्या हैं, या कोई एक संख्या हैं इनमें से, दो से भाग हो रही है, तो देखो, 4 दो से भाग हो रहा है, तो 2 दुनी, 4, और ये जग 3 है, ये 2 से भाग नहीं होगा, आपना माइक बंद कर लो कि चार कैनि दो से भाग हो गया मैं सक्किए कि पिक नहीं इसके बाद दुबारा मैं मैं Hello मैं हुआ है कि इक यह तो से वह Stay हो जाएगा जाएगा दो एकम हम दो लेकिन तेह तीन से वह वागँ होगा तीन से एक ऐसे है से घो क्ञेयम कि वह अधिनर क्या यहाई का सिघ्यान की इस तो एलसी व्हो बोह से सिखागा मैं ये मान कर चल दना हूं कि याप सभी शिखाब नहीं आता हो तो बता दो फ्लीज मैं दोबारा से बता दो कि निकालते कैसे यह आता है सबको तो सकरी बारा के पहले सब्सक्राइब नहीं क्लेर है चार अर तीन का सब होगा बारट एन चार एंगा आया बारट ठीक है फिर मैंने आपको क्या लिखवाया था दूसरा स्टेप मैंने आपको क्या लिखवाया था हर से LCM को भाग दो अपनी कॉपी में देखो दूसरा स्टेप क्या है हर से LCM को भाग दो हर क्या है यहां पर और जो भी उतनर आये मतलब जो उतनर हमारा थीन आया है उस work में गुणा कर दो तो अधिख है यह ए आपर भी ले जी बिन ने का उसकी बिन्दे का ढंश लेना कि मैं काफी बार बगा कुछ जां को ते अच्छा है हर से LCM को भाग दो LCM मेरा यह है हर से LCM को भाग दो तो 4 आया और इस जो आया है उसकी अंश में गुणा कर दो यानि 4 गुणा कर दो अब 3 तिया 9 माइनस 4 दूनी 8 बटे 12 9 में से 8 गया तो एक बचा तो एक बटे यह समझ में जिनको समझ में नहीं आया था पहले अब समझ में आ गया जो मैंने आपको तीन स्टैप लिखाए है ना उनको पढ़ो जो उसमें लिखा बस वो करते चाहूं कि अब कुश्चन में लिख लिए अगरोगी यह अंश है यह यह जैसे अगरता हूं जैसे मैं खरता हूं ना मैं कैसे करता हूं पहले अंश लिख ले diva उसके बाद मैं अपने मैं तरह तो किया यह ले क्वीर है झाल निकाला तो मेरा है यह लोई पर 20 सान गल्रों तो इसका वह घ्रला ही आए एक वटे बार अब समझ में आ गया है इस तो इसको काम सब आया हमारा एक वटा चार्ट एक एक और समय करेंगे जल्दवा़ी मत करना है चार बटे 5 में से एक बटे 3 को लटा माइन, इस पार सभी लोग रही करके दिखा जो कि चार बटे 5 माइनिस एक बटे 3 करना, कि कि जो STEP मैंने बताए हैं उनको पढ़ उ फिर कब ई साथ उपढ़ते जाओ साथ साथ करते जाओ, कोल की स्क्रीन पर आ जो करके लगा, चलिए एक मिनट है आपके पास तूरा आहम से सॉल करें चाहता हूँ इस बच्चे का आंसर हर बच्चा दे और हर बच्चे का आंसर एक दूं सही है जो मैं चाहता था वो नहीं हुआ एक बच्चे का आंसर गलत आचुपा सबसे पहले पांच अप्टीम का एलसेम निकाल लो उसके बाद हैर से एलसेम को भागा दो जो आंसर है उसकी अमिश्मे गुना कर दो चलिए फंद्रा सेक्ट लो रहें आपके पास प्रूपा झाल शूब कि पांच सेकंड फाइव फोर प्री टू प्रांट आया ड़न सर देखो अगर किसी बच्छे का हो जाता है तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले हमें क्या करना है लसेम निकालो पांच और तीन का यह ना इसको भी मैं दोबारा से एक एक स्टैप बता देता हूं अब अब भी किसी को ना समझे माया हो तो दोबारा समझो चार वटे पांच माइनस एक वटे तीन जैसे मैं कर रहा हो कि यह जिनको नहीं आ रहा है समझें जिनको आ गया है वह तो डिरेक्टरि कर सकते हो यह अन्षय पांच हर है एक है यहिक है तीन क्या है पहले पेहले हम दो दो से चेक करें कि क्यए बाग और इसमें से पुछ नहीं त्यान तो पंच ऐसे ही रएगा कि तीन सेभाग। नहीं होगा और टीन एक हम तीन पंच किसे बाग पांच से पांच एक हम वाग कर एक हर से LCM को भाग करो हर क्या है 5 5 से 15 को भाग करो कि तो क्या आएगा 3 और जो answer आए उसकी अंश में गुणा कर दो 3 की 4 में क्या कर दो गुणा फिर माइनस हर से LCM को भाग करो यह है मेरा हर क्या है तीन से 15 को भागए तो आएगा और जो आणसर आए उसकी अंश में गुणा कर दो तो तो तीन चोग 12 माइनस 5 एकम 5 बटे 15 तो बारा में सब पांच एक है तो इतना पूंचा साथ बटे 15 तो आँसर क्या है हमारा साथ बटे 15 आगए समझ में जो तीन लाइन मैंने लिखाई है वही तीन लाइन बार बार रिपीट करके अधर को सॉल्व करता जा आ गया सब को समझ में कि सभी पच्छी एस टाइप कर दो अगर सब को समझ में आ गया है अगर किसी को डाउट हो तो पूस नहीं कि इसका अंसर है साथ बटे पंबरा कि कर अगर सब को क्लियर है तो यह स्थाइप पर दो किसी को डाउट हो पूछ कि प्रेकों कोशिन करते हैं इसके बाद कि देखो डाउट हो पूछ लो गलत मत करो या जाओ को पूछ सर एक को सरुट गजा दो इसी को बता दो दोबारा से ओक कि से देखो पहले आपने आपने वो जो तीन स्टैप में नहीं लिखाए वह तो पर पहले इस कोश्चन में धोरा एक्रोस मुल्टिप्लाइं में मान रहा हूं कि इनकी चार में गुणा पांच की एक में गुणा लेकिन हर कोश्चन में ऐसा नहीं होता तो आप अलग से वो चीज मत सोचो जो प्रोसेस है करने का उस पर ध्यान दो अगर मैं आपको कह दू कि 22 कूसरे एकeun में माइनस और र में करो रहए नहीं और शूंतर ईंटी चारू बाइस करोगे को इसे कि नहीं बहुत नंबर पढ़ जाके लाए तक करते रहोगे चार्म तो इनको लोटरे पर श्यूज और सरल करोगे यह चीज क्रॉस में टिप्लाई वाले चीज जो है ठीक है कर सकते हो लेकिन मत करो कभी मत करना कि जो प्रॉसेस है उसी पे रहो ठीक है तो मैं इस को दुबारा बता देता हूं चार बटे पांच में से एक बटे तीन को बटाना देखो जो आपके तीन लाइन लिखी हुई है जो मैंने लिखवाई है उनको खोल लो पहले तो जिसका भी यह डाउट है एक बार उसमझाने को अपनी वो जो तीन स्टेप मैंने लिखाए हैं उनको ओपन करो कर लिया को यह अंश है यह हर है कि यह अंश है कि यह हर कि स्टेप वन हर का LCM निकालो हर क्या है 5 और 3 5 और 3 का LCM कैसी कैसे निकालते हैं सबसे पहले हम चेक करते हैं कि 2 से कोई संक्या भाग हो रही है नहीं होगी उसके बाद 3 कर겨 squad 9 सबड़ान हमारा नाजर सब्सक्रान जा था और पिल्स तो मेना को ट कि ये संख्या हों कि कुना होका कि कले से मेरा है ओ आरें जlok जो तो मैं हुआ और टीन गुणा 5 यानी कन दाने का बताओ यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? सर. फिर मैने बताए था, पाँच सेख बात सरो ले तो क्याएगा? इस हर से LCM को बाक करो हर क्या है पॉंच 5 से LCM क्या है 15 15 को बाक करो तो पांच से 15 को बाक करोते तो스트 पन्दरा को बाक करो ले तो कि आया गहानות और जो भी उत्थर आए उसकी कहा गुणा कर तो bisa अन्श में गुना कर तो यानी 4 में गुना कर तो अब देखो इसे हमने आश्म और जो आया है उसकी गुणा कर दी ए Manufacturing और यहीं तो मैंने लिखवाया है तूसरे स्टेप मैंने लिखाया तरया से कि खूआ फिर मैंने लिखाया है जो भी उत्तरा है योग उत्तरा आया बाद करने के बाद उसकी चांध थो फिर माइनos उसके बाद दुबारा हर से LCM को भाग करो, तो आपने 3 से 15 को भाग किया, तो 5 आया, और उसकी गुणा किसमे कर दो, अंज में यानी एक में, तो 5 गुणा एक, 3 गुणा 4, 12 हुआ, 5 एकम 5 हुआ, बटे 15, 12 में से 5 गया, तो 7 बटे 15, अब आगया समझे में, बताओ, अब आगया समझे में, सभी लोग बताओ एक बाद, अगला कुशिन गलख तो नहीं करोगे, पोल में, ठीक है, चलिए, आज इक लास का लास्ट कुशिन, 7 सही एक बटे 2 में से 3 सही 3 बटे 4 को बटाना है, इनको बदलना आता है ना, अभी मैंने बताया थे जिब क्लास शुरूई थी, कैसे बदलते हैं, नीचे गुणा कर दो, और उपर वाली जोड़ दो, हैना, दो की साथ में गुणा कर दो, 14 और 14 में एक जोड़ोगे तो 15 बटे 2, ऐसे ही इसको चार ती है, 12, 12, 13, 15 बटे 4, ऐसे बदलते हैं, ठीक है, तो सकांसर को बेरेंगे सब्सक्राइब अच्छे पॉल में, आज इनकी क्लास के लास्ट कुश्चन है, तो सकांसर दीजे समय लोग पॉल, पॉल आपकी स्क्रीम पर आजाए, बढ़न जी एक मिनट है, आपके पास पूरा होना, आपका टाइम शुरू हो गया है, जल्द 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 सौल्व को, तीन स्टेप जो मैंने तीन लाइन दिक्वाइन को देखको, फिर सौल्व को, पहले इनको बदलना कड़ेगा, आपको भिन्न में, बतलब भिन्न तो यह है ही विश्रम भिन्न में, होमबर्द कर लेना यार, होमबर्द नहीं करोगे तो नहीं ही होगा कुछ करें। जो मैं होमबर्द में पुश्चन्स दे रहा हूं जो अक्सेसाइज दे रहा हूं लोग तराता हूं। तब ही समझ में आएंगे हैं। चले इस बार अभी तक तो सब में सही आंसर दिया है। 30 सेकंड में हो रहे हैं जो लोग बच गया हैं वो भी आंसर है। कि दरख मत कर लेना कोई भी दी। सही करो सभी। बहुत मैंने को समझाने में लिए। चले आखरी 10 सेकंड दो लोग आंसराना बाती हैं। आखरी 5 सेकंड 5, 4, 3, 2, 1। तो इस बार हाला की काफे बच्चो का अंसर सही था। साथ सही एक बटे दो में से तीन सही तीन बटे चार को बटाना था। तो मैंने बताया था कैसे करते हैं इनकी गोना तो 2 सत्ते 14 और उपर वाले में जोड़ देते 14 और 15 तो 15 बटे दो माइनस 4 तिया 12 और 12 और 15 तो यह हुआ 15 बटे चार। ठीक है अब 2 और 4 का LCM क्या होगा दो से बाग देंके पहले 2 एकम दो दो तुरी चार। फिर यह 2 से बाग हो जाएगा तो एक ऐसे कैसे रहा और 2 एकम दो तो LCM मेरा क्या आया दो गुणा 2 यानि 4 ठीक है तो 4 आया मेरा LCM फिर मैंने बताया था हर से LCM को बाग करो तो आप 2 से 4 को बाग करो तो 2 आया और उसकी गुणा अंश में कर दो यानि 15 में की को 30 आया माइनस ठीक है चलिए तो आज ही क्लास को हम यहीं तक रखते हैं बात कर लेते हैं अब होमवर्थ के बारे में इसके आगे काम नेक्स क्लास में करें